Whatever can happen, will happen. ध्यान से सुनिएगा, क्या कहता है मर्फीज लॉप? Whatever can happen, will happen. जो घटित हो सकता है, वो घटित होके रहेगा. Hello friends, मैं हूँ आपका दोस्ट, डॉक्टर आजीव कुम्बार. आशा है, आप खूश होंगे, मुस्कराते हुए होंगे, और आपके जिन्दगी को, आपके फैमिली के साथ, सही माहिने में ची रहे होंगे. करोना वाइरस पैंडेमिक हमारे जिन्दगी में एक सुनामी की तरह आया. इसने हमसे काफी चीजे से इन ली. कई लोगों से इसने उनके फैमिली मिंबर्स को छीन लिया. उनके साथ हमारी प्रार्थना और सान दूते. कई लोगों से इसने उनके जॉब छीन लिया. और कई लोगों को बिजनेस से हाथ दोना पड़ा. और कई लोग तो डिप्रेशन और एंग्जाइटी का शिकार हो गए. ऐसा नहीं है कि करोना वारस पैंडेमिक ने हमारे लाइफ को निगेटिवली इंपैट किया. ऐसी कई चीज़े हैं जिसे हम एक लर्निंग की तरह ले सकते हैं. तो सबसे पहली चीज़े है वह है प्रायरिटी. पैसा शोरत इसके पीछे भागते भागते हमने हमारे प्राथमिक्ता को ही खो दिया है. इसे हजारो लाखो लोग है जो आपके जैसे जिन्दगी जिनने का सिर्फ ख्वा भी देखते हैं और आप है कि इसे नदर अन्दाज करते जा रहे हैं. क्रोना वाइरस ने हमें यह सिखाया है कि हमारी हेल्प और हमारी इम्मिनिटी यह हमारी नंबर वन प्रायरिटी है. दूसरी चीज़ इसने हमारे सिखाई है वह है हमारी फैमेली. वाटेवर हैपन्स फैमेली मैंटर्स ध्यान से सुनेगा इस सेंटेंस को. वाटेवर हैपन्स फैमेली मैंटर्स अगर आप इस वाइरस से क्रसित हो गए हैं और भले ही आपके जानने वाले ऐसे दिखाए कि वह आपको जानते ही नहीं हैं. या फिर आप से दूरी बनाएं पर आपके घरवले हुआ लोग हैं जो आपके साथ हमेशा खड़े रहेंगे हमारी फैमेली हमारे बिजनेस और हमारे टाइम से भी जादा मत्वपूर्न है यह इस वाइरस ने हमें सिखाया तिसरी चीज़ हमें सिखने को मिली है वह है फाइ इसलिए आपके पास इतनी सेविंग्स होनी चाहिए कि आप 6 या 8 मैने के लिए आपकी लायापलिटीस को चुका सको लायापलिटीस का मतलब है आपका EMI, आपके अधर खर्चे और आपके बिल्स चोती चीज़ हमें सिखने को मिली है वी ग्रेट्टुल फॉर वाटेवर य चकर में हम इन चीज़ों का रिस्पेक्ट करना भूल गए हम यह भी भूल गए कि हमारे आधे लंग्स तो पेड़ पाउदे पे टंगे हुए हैं जिनके वज़े से हमें ऑक्सीजन मिलता है पर्यावरन के जो एक्टिविस्ट है वो बार बार यह कहते रहे हैं कि पेड़ प सिखाई है कि हम इसके वज़े से कुछ दिन घर में बैटे उसके वज़े से पोलुशन की लेवल जो है वह काफी कम हो गई है और हमें साफ हवा मिलने लगी है पांच वी चीज इसने हमको सिखाई है वह है नो प्लैन इस फूल फूल दो हजार बीस के स्टार्टिंग में हर ह हुआ बड़ी कमपनी हर हुआ बिजनेस और इंस्टिटूशन इन्होंने ऐसे प्लैन बनाये कि जो कभी फेल नहीं हो सकते पर मार्च एंट तक आते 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 आल्मोस्स सभी प्लैन फेल हो गए इसका मतलब यह है कि प्लान वही सक्सेस्पुल है जो करन सिट्वेशन को आगे में लेके जाए इस अलसो इंडिकेट्स दाट नेवर बिफोर इन इस्ट्री आप यूमन काइंड वियर सो पावर्फुल यट सो वल्नरेबल दैट अस्मॉल वाइरस केन वाइप उस आउट लास्ट चीज और सबसे इंपर्डेंट चीज अगर हमने सिखी है वह है मिन citymallism and mental health इस वाइरस ने हमें सिखाया है कि हमारी जरूरते बहुत ही छोटी है जैसे कि दो टाइंग का खाना अपने फैमिली के साथ हसी और खुशिके पल बिताना पर हमने इस आधुनिकी करन के चकर में खुद को इतना बीजी बना लिया है कि हमने हमारी हेल्प को खो़ द इस वाइरस ने हमें यह भी सिखाया कि हमारे फीजिकल हेल्थ के साथ साथ हमारी मेंटल हेल्थ भी बहुत ही जादा इंपोर्टन्ट है इन अंसर्टन टाइम्स में कैसे हमें दिप्रेशन और एंग्जाइटी के पैटर्स को हटा के खुद को मोटिवेट करते रहना चाहिए यह इसने हमें सिखाया दिल्ली सिक्स मुवी का बहुत ही खुबसूरत गाना है अरजिया उसकी दो पंतिया मैं यहाँ पे जरूर कहना चाहूंगा तो गोर किजिएगा एक खुशबू आती थी मैं भटकता जाता था एक रेशन सी माया थी और मैं तकता चला जाता था जब तेरी गली आया सच तभी नजर आया मुझमें ही वह खुशबू थी जिसे तूने मुझे मिलवाया इस वाइरस ने हमें खुद से खुद को मिलाया है आशा है आपको हमारी यह वीडियो बहुत ही पसंद आई होगी अगर ऐसा है तो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजे और बेल के बटन को दबा दीजे ताकि आपको ऐसी ही रिलवेंट वीडियो बार बार मिलती रहे और एक ज़रूरी चीज़ इस वाइरस ने आपको क्या लर्निंग दी है वह नीचे में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताईए तब तक के लिए हसते रहें आपके फैमिली के साथ मुश्कुराते रहें गौड ब्लेस यॉल